हलो गाइज, वालकम बैक टू मैक्वे अडूबरेंग आज मैं आपको यह बताने वाला हूँ क्यों देना चाहिए अगर आप लोगों में से बहुत से लोगों को पता नहीं कि क्या होता है तो उसके लिए मेरा पिछला वीडियो देखें उसका लिंक मैंने description में दिया हुआ है आज के वीडियो के जरीए मैं यह बताने जा रहा हूँ कि आखिर वो important reasons क्या है जिसकी वज़े से हर science student को KVPY exam जरूर से देना चाहिए यह सारी बात जानने के लिए बने रहें वीडियो के आन्ति तक और अगर आप नए हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को subscribe जरूर करें bell icon button जरूर प्रेस करें चलिए तो बात करते हैं कि KVPY exam आके इतना important क्यों है इसा देना क्यों चाहिए मैंने 3 reasons important है जो short list किये हैं उसमें सबसे पहला reason जो है वो है कि अगर आप JEE, IIT JEE या फिर NEET की preparation कर रहे है मतलब आप JEE aspirant है या NEET aspirant है तो 100% आपके लिए exam अवश्य अंभावी है, compulsory है या आपको देना ही चाहिए ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ आपको मैं क्योंकि जब आप JEE की preparation start करते हैं नीट की preparation जब आपने start की थी then मेरे हसाब से ज़्यादा तर स्टूल्स इस exam की तयारी 11th class से शुरू करते हैं तो 11th class में जब आप preparation start करते हैं तो बच्चों आपका जो exam है final exam जिसके तो आपको rank मिलती है college a lot होता है वो 2 साल बाद होता है और 2 साल एक बहुत बड़ा period होता दोस्तों इस 2 साल के span में कई सारे बच्चे जो है अपने track से distract हो जाते हैं और जिस मकसद के लिए वो अपने घर से निकलेते हैं जिस मकसद के लिए उन्होंने coaching join की थी जिस मकसद के लिए उन्होंने science लिया था इसके अलावा यह मतलब इतना लंबा टाइम है कि इसमें कई लोगों को तो भुरियत में आसूस होने लगती है performance up and down हो जाती है टैस्क में जो coachings आप लोग ने जो भी coaching join कर रखी हैं उसमें जो आप टैस्क देते हैं fortnightly या monthly उसमें जब performance अच्छे नहीं आती हमारा confidence low होता है तो वो भी बहुत बड़ा reason बनता है कि हम उस हमारी pace को maintain नहीं रख पाते हैं उस enthusiasm को maintain नहीं रख पाते हैं और बचों कोई आसान काम नहीं है इसमें आपकी गलती भी नहीं है दो साल एक बहुत बड़ा period होता है तो आखिर कैसे अपने जोश को उत्सा को बनाए रखें देखो अगर जो exam है आपकी coaching में definitely वह टेस्ट होते होंगे लेकिन वह real exam feeling नहीं देते हैं आपको मान दीजे ऐसा real experience वाला examination आपको हर six months में मिले जिसमें की selection एक important चीज हो जिसका achievement आपके लिए family के लिए बहुत important हो तो क्या होगा in every six months आपका adrenaline secret होता रहेगा और आप कहीं नहीं preparation में बने रहेंगे आपने देखा होगा न कि जो जैसे cricket की बात करते हैं आपने देखा cricket की जो team होती है हमारी जो Indian cricket team है या कोई भी किसी भी country की cricket team है वो बहुत frequently matches खेलती है और international matches ज्यादा खेलना पसंद करते है कारण उसका क्या है कि जितने ज्यादा international matches खेलाड़ी खेलता है उतना उसका experience बढ़ता जाता है उतना ही pressure को under pressure खेलने की उसकी जो capacity वो develop होती जाती है यही काम आपको करना है जो final exam है जेए का exam है या NEET का exam है उस final exam में भी बहुत pressure होता है उस बहुत ज्यादा pressure में आपको अच्छा perform करना है तो वैसा experience आपको पहले होना चाहिए अब ऐसा तो लिए कि आप जही बार बार दोगे है ना हम तो चाहते है कि आपका जही एक ही बार में crack हो जाए और आपको अच्छा college मिलेगा लेकिन वैसा real experience कैसे मिलेगा तो यह जो kbp by exam है मैंने आपको बताया कि kbp by exam 11th में भी होता है November month में okay 12th में भी होता है November month में तो इस exam से आपको अपने preparation को परकने का एक मोका मिलेगा और यह देना ही चाहिए क्योंकि इससे आपका confidence boost हो रहा है क्योंकि आपको पता लग रहे है कि आप कि इतने गहरे पानी में क्योंकि जो exam आप देने वाले है आई टी का या नीट का जो exam देने वाले है वह भी तो objective pattern पर बेज़ है और यह भी objective pattern पर बेज़ है syllabus होई है science 11th तो आपको यह exam जरूर देना चाहिए जो जही एस्पेरेंट है या फिर जो नीट एस्पेरेंट है उनके लिए यह बहुत important examination है अपनी तयारी को पर रखने का और अपने जोश को अपने enthusiasm को बनाए रखने का okay by chance जैसे कुछ आप लोगों के रिमाग में आ रहा होगा sir अगर मानदो selection नहीं हुआ तो हमारा तो confidence लोग हो जाएगा देखिए अगर आपका kbpy में selection नहीं होता है तो आपको अपना confidence लोग करने की बिलकुल जरूरत नहीं है क्यों क्योंकि ऐसे बतेरे examples हैं जिनका kbpy में selection नहीं होता है लेकिन वो neat में बहुत अच्छी rank लेके आते है ज तो इसका connection जरूर है जही और kbpy का syllabus वाइस, syllabus जो है उसमे connection है directly, pattern में connection है लेकिन selection ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि एक exam आप अच्छे से नहीं कर पाया तो अगला exam आपका विगड़ेगाई से ही, एक खिलाड़ी होता है वो जरूनी हर race में जीतता है लेकिन continuity बनाया रखने क हर competition में participate करना ज़रूरी होता है, तो ठीक इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप J.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N.E.S.P.E.N. नहीं हैं, मतलब जो डॉक्टर नहीं बनना चारहें, जो एंजिनियर नहीं बनना चारहें, लेकिन साइन्स के फील्ड में उन्होंने अपने करियर को आप्ट किया हैं, वो सकता है वो सकता है वो सकता है वो Aero Space Industry में या किसी भी research में जाना चारहें हो, उनके लिए तो यह ब अगर आप एक्जाम नहीं देने वाले, जेए का, नीट का, तो भी आपको एक्जाम देना चाहिए, क्योंकि इससे एक तो fellowship मिलती है, एक बहुत सारे अच्छे colleges ऐसे हैं इंडिया में, जो KVP वाइ स्कॉलर को admission में preference देते हैं, जैसे ISER हुआ, Indian Institute of Science, Education and Research, या खुद IISC जो इसकी governing body है, जो इसको exam को conduct करती है, Indian Institute of Science, और ऐसे बहुत सारी universities है, तो अगर आप मानलीजे, you are not interested in J&E, leave it, लेकिन आप science में तो career बनाना चाते हैं ना भई, science में तो आपको interest ले, तभी तो आपने science लिया है, तो आपको किसी अच्छे college में graduation करने का मौका मिलेगा, अगर आप KVP वा scholar हैं, वहापे आपको preference मिलेगी, तो ये भी एक आपके लिए important reason है, जो बच्चे नहीं बनना चारें, इंजिनियर, नहीं बनना चारें, डॉक्टर, कोई बात नहीं, इससे आगे और बहुत कुछ scope है आप लोगों के लिए, लेकिन वहाँ जाने के लिए आपको इस तरह के exams देना जरूरी है, और तीसरा सबसे important जो reason है, वो है कि by the KVPY exam, you earn a social reputation, अगर आप KVPY fellow बन जाते हैं, तो जो society में जो समाज में आपके इज़द बनती है न, वो मतलब देखने लायक होती है, और इससे आपको confidence boost होता है, देखो दोस्तों, आप सोच रहोंगे सर, जरूरी के confidence 11 पे boost करने, मैं आपको बता रहा हूँ कि जितना जादा और जितना जल्दी आपके अंदर confidence होगा, over confidence की बात में नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ एक confidence की बात है, अपने आप पर विश्वास की बात है, जितना जादा आप अपने आप पर विश्वास करेंगे, उतना ही सफलता कि आप करीब पह अब आपको अपने आप पर विश्वास क्यों हो देखिए आपके पास कोई achievement नहीं है आपके पास knowledge bank नहीं है आपके पास कुछ अच्छे certificates नहीं है तो फिर किस बात का confidence आपको अपने उपर होगा लेकिन अगर आपकी knowledge अच्छी है और उस knowledge जो अच्छी knowledge है उसके थुर आपन आपको confidence को बढ़ाते हैं देखिए जंग जीतने के लिए हतियारों की जरूरत नहीं होती है जंग जीतने के लिए किस बात की जरूरत होती है होसले की जरूरत होती है किस बात की जरूरत होती है बच्चों होसले की जरूरत होती है देखो मैं आपको बताता हूँ तीन चीज एचाब भी नहीं मतलब जो आपकी लिमिट से बाहर आपको लगता था आपका जुनू आपसे वो करवा सकता है हौसला हौसला आप से वो करवाता है जो आप जिसकी आपने कल्पना की जो आपका सपना है अपने सपने को पूरा जिसको आप करना चाहते हैं मतलब होसला आपके लिए किसली जरूरी है जो आप करना चाहते है उसको पूरा करने के लिए होसला उसको पूरा करने के लिए साहस के requirement है और अनुभव आपसे वो करवाता है जो आपको करना चाहिए तो यहाँ पर आपको होसले की बहुत जरूरत है अगर आप 11th में है तो आपको encouragement चाहिए यह encouragement ऐसे छोट-छोटे exam से तो मिलता है इनी से तो confidence होता है एक बड़े platform पर खड़े होने की हिम्मत अमारे अंदर आत you must prepare sincerely for this examination ओके और एक question आपके दिमाग में आ रहा होगी sir इसकी preparation कैसे करें इसका syllabus क्या होता है तो बच्चों मेरा next video इसी पर आने वाल है कि इसका syllabus क्या है इसकी preparation कैसे करना चाहिए तो बने रही है मैक वैडू ब्रेन के साथ thank you